Hello everyone, welcome back to my channel. So आज की इस video में मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही beautiful baby frock. 2 year baby के लिए ये मैं बना रही हूँ। आपकी जितनी भी साल की बच्ची हो आप उसके मेजरमेंट के हिसाब से ये फ़्रॉक बना सकते हैं, बहुत इजी। एंड सबसे अच्छी बात मैं इसमें आपको बताना चाहती हूँ कि आपके पास जितना भी वेस्ट फैब्रिक बचा हुआ है, आपके सूट में से cutting जितना भी बची हुई है, आप उसमें से भी ये फ़्रॉक बना सकते हैं। क्योंकि मैं जो ये फ़्रॉक बनाऊँगी, cutting मेरे सूट की बची हुई थी ये, तो उसमें से मैं ये अपने बेबी के लिए फ़्रॉक बना रही हूँ। बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगी ये फ़्रॉक। तो आपके जितने भी तिरछे विरछे या बेकार से पीसेस हों वो आप सब ले सकते हैं, उसमें से आप बना सकते हैं। जो तरीका मैं आपको बताऊँगी बहुत ही ईजी तरीके से आप उसमें से बना लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कई सारे फैब्रिक के टुकड़े हैं मेरे पास ये, क्योंकि इसमें से मैंने अपना एक सूट बनाया था, वो ये बचा हुआ मेरा शनील का कपड़ा था, तो उसमें से मैं ये बना रही हूँ। तो चलिए video को करते हैं स्टार्ट। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड बेल का आइकन भी क्लिक कर लीजिएगा, जिससे मेरी हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो यहाँ पे जो है आपको एक न्यूज़पेपर ले लेना है अगर आप वेस्ट फैब्रिक से बना रहे हैं अपनी बेबी के लिए फ़्रॉक, क्योंकि वह अखबार से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी उसकी। तो आपको ये न्यूज़पेपर ले लेना है एंड सबसे पहले चोली की लेंथ ले लेनी है, जो मैंने 8 इंच ली है एंड 1 इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है, मतलब 9 इंच की जो सिलाई में आएगा। उसके बाद 5 इंच का मैंने यहाँ पर तीरा लिया है एंड 4.5 इंच का मैंने यहाँ पे आर्म होल लिया है अपनी बेबी के लिए। उसके बाद इसकी जो चेस्ट की चौड़ाई होगी वो मैंने सात इंच के करीब ली है एंड नीचे से भी मैं सेम ही लूँगी 7 इंच एंड इसको एज it is इसको मार्क कर लेंगे एंड राउंड शेप देंगे अपने आर्म होल पर, इसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ, आप अगर इसी तरीके से न्यूज़पेपर पे मार्किंग करेंगे एंड इसे कट करेंगे तो आपके जो फैब्रिक के बचे हुए कपड़े होंगे उसको आप ईजिली तरीके से इस न्यूज़पेपर पे रखेंगे ओपन करके एंड इसी इसी तरीके से इसे कट कर लेंगे। तो ये बहुत अच्छा तरीका होता है, न्यूज़पेपर पे कट कर लें पहले, उसके बाद आप अपने जितना भी फैब्रिक है उसे उस पर रख के इसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ, अगर आपका वेस्ट फैब्रिक नहीं है तो आपको क्या करना है, आपको एक से या 1.5 मीटर आपको ये फैब्रिक लेना है अपनी वेलवेट एंड उसमें ये फ़्रॉक बना लेना है। तो यहाँ पे मैं अपनी स्लीव्स का मार्किंग करूँगी। तो यहाँ पे 9 इंच की मैं इसमें लेंथ लूँगी एंड आपका जितना भी आर्म होल है उसमें आपको 1 इंच प्लस कर देना है। तो यहाँ पे मैंने 5.5 इंच पे मार्क किया है। उसके बाद 1.5 इंच पे मैं मार्किंग करूँगी इस तरीके से गहराई देते हुए एंड एक शेप दे देंगे अपनी स्लीव्स की। उसके बाद नीचे की जो मोरी होगी वो मैं 3 इंच पे मार्क करके इस तरीके से एक शेप दूंगी एंड स्लीव्स की हमारी cutting हो चुकी है गाइस, ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इसका लुक आएगा। तो स्लीव्स को भी आपको इसी तरीके से अपने फैब्रिक के ऊपर रखना है एंड ऑल पिन से सिक्योर करना है एंड ईजिली ही किसी भी फैब्रिक पे आप छोटे से छोटे फैब्रिक पे आप इसे रखें जहाँ पे ये एडजस्ट हो जाए एंड इसे कट कर लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो शैनील है वो खिंचने वाला है। तो उसके बाद मैं अपनी फैब्रिक को फोल्ड करूँगी एंड इस तरीके से ऑल पिन से इसे सिक्योर कर दूँगी अपने न्यूज़पेपर को अपने फैब्रिक के ऊपर एंड इसे मैं कट कर लूँगी सेम एज it is जिस तरीके से हमारा न्यूज़पेपर हो रखा है। तो यहाँ पे मैं ये cutting करने का फ़ायदा यही था क्योंकि इसमें जो फैब्रिक था वो थोड़ा तिरछा बिरछा कटा हुआ था, तो फोल्ड होने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था एंड इस तरीके से ये कटता नहीं है, बहुत ईजी तरीके से आपका ये मैं cutting बता रही हूँ। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं दो मैंने फ्रंट एंड बैक के दो पार्ट इसके कट करे हैं।
तो कुछ इस तरीके से ये पार्ट हमारे कट होके आएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रंट एंड बैक। तो उसके बाद हमने अस्तर को सेम एज इट इज़ इसे कट कर लिया है। अस्तर मैंने इसलिए में इसलिए लगाया क्योंकि मैं इसमें गोटे का वर्क करूँगी तो बेबी को चुभने का डर नहीं रहेगा हमारा। तो उसके बाद हमने यहाँ पे दो पीस लिए हैं, ये देख सकते हैं। इसकी जो चौड़ाई है वो आप नौ इंच निकाल के ऊपर की तरफ, आठ इंच की हमारी चोली थी, ऊपर की तरफ निकालेंगे एंड बीस इंच की इसकी लंबाई ली है मैंने एंड चौड़ाई जो है वो थर्टी इंच है गाइस, ये देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप समझ ही गए होंगे। तो आठ इंच हमने ऊपर की तरफ निकाला है इसमें एंड उसके बाद इसकी लंबाई जो फुल फ्रॉक की होगी वो ट्वेंटी इंच होगी एंड जो हमारी स्लीव्स थी उसको भी मैंने इसी तरीके से एज इट इज़ करके कट करके रख दिया है। उसके बाद ये बचा हुआ फैब्रिक के मैंने दो पीस लिए हैं, इसमें से मैं अपने पजामे को कट करूँगी। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से फोल्ड करना है, जितना भी आपका फोल्ड हो सके वो आपको फोल्ड कर लेना है। एंड बेबी का आपको पजामा लेना है कुछ इस तरीके से। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा छोटा पजामा बनाऊंगी, कुछ ज़्यादा लंबा है मेरे बेबी के लिए पजामा, तो थोड़ा छोटा मैं पजामा बनाऊंगी। तो इसे इस तरीके से फोल्ड कर दूंगी। ऊपर की तरफ आपको थोड़ा सा छोड़ना है, नीचे की तरफ भी आपको इसमें थोड़ा सा छोड़ना है सिलाई के लिए एंड इसको इस तरीके से कट करना है। तो यहाँ पे आप बेफिक्र रहें क्योंकि हम इसमें <laughs> कली डालेंगे, क्योंकि साइड का जो फैब्रिक है हमारा उसको हम एक्स्ट्रा हमारा बच रहा है, ये देख सकते हैं। तो जो बचा हुआ फैब्रिक है उसमें से आपको इसमें कली डाल देनी है। तो दो कली हमारी जुड़ी हुई है इस पजामे में ही एंड दो कली हम इस तरीके से कट करेंगे, इसके नीचे रख के एज इट इज़ इसे कट कर लेंगे गाइज। ये देख सकते हैं सिलाई का मार्जिन लेना है आपने इसमें, इस चीज़ का ध्यान रखें। ये देख सकते हैं इसके ऊपर आप इस रख देंगे एंड इसे कट कर लेंगे, स्टिच कर लेंगे। तो सब उसके बाद हम यहाँ पे अपनी चोली ले लेंगे। तो चोली के नीचे मैंने फ्यूज़ पेपर को चिपका दिया है क्योंकि मैं इस पर गोटे का वर्क करूँगी। ये देख सकते हैं ये ईजिली मार्केट में अवेलेबल होती है सबकी। तो थोड़ा सा ब्राइटनेस मेरी वीडियो का ज़्यादा हो रहा है तो उसके लिए सॉरी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं हमने इसे चेक बॉक्स बनाना है इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं इंच टेप की हेल्प से कुछ इस तरीके से इसमें लाइंस को ड्रॉ करूँगी। तो आपको इक्वल ही लाइंस को ड्रॉ करना है, आप कोई स्केल भी ले सकते हैं, बट यहाँ पे मैंने इंच, इंच टेप के हेल्प से ही मैंने इसमें इस तरीके से लाइंस को ड्रॉ कर लिया है। अब इन्हीं लाइन पे आपको इस तरीके से रखना है अपना गोटा एंड इसे स्टिच कर लेना है। याद रखिए आप जो नीचे की तरफ लगाना है आपको फ्यूज़ पेपर ज़रूर लगाना है, क्योंकि ये जो शनील होती है ये खिंचने वाली होती है, तो इसमें हमें थोड़ा सा झोल आ सकता है अगर हम फ्यूज़ पेपर नहीं लगाएंगे नीचे। तो ये आप देख सकते हैं फ्यूज़ पेपर लगा रखा है मैंने पूरी ही चोली पर। इस तरीके से मैंने यहाँ पे सारी लाइंस को ड्रॉ कर लिया है। उसके बाद दूसरी लाइन पे भी अब मैं इसी तरीके से स्टिच कर लूँगी। तो ये जो है कुछ इस तरीके से इसका लुक आएगा। गाइस सीरियसली बहुत ही ब्यूटीफुल लगा है ये फ्रॉक बनने के बाद। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने फ्रंट एंड बैक पे इसी तरीके से चेक को ऐड किया है स्टिच करके गोटे से। तो यहाँ पे मैं इसे एक पार्ट को डबल फोल्ड करूँगी एंड इसे बीच में से कट कर लूँगी। तो ये हमारा बैक पार्ट होगा। सो गाइस यहाँ पे हमारी ब्राइटनेस जो है वो बहुत ही ज़्यादा डार्क हो रही है, उसके लिए सॉरी, एडजस्ट कर सकते हैं। मैं आपको इस तरीके से बताने की कोशिश करूँ कि आपको अच्छे से समझ आए। तो यहाँ पे मैं अपने नेक को ड्रॉ किया है। यहाँ पे मैंने डेढ़ इंच की चौड़ाई एंड डेढ़ इंच की लंबाई ली है, क्योंकि विंटर का ये सूट है इसलिए मैंने ज़्यादा बड़ा गला नहीं बनाया है, पीछे से ओपन रखा है, ईज़िली ये हमारे नेक में आ जाएगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे की तरफ जो हमने खोला था, ओपन किया था, वहाँ पे भी मैं डेढ़ इंच पे मार्क करूँगी चौड़ाई एंड डेढ़ ही इंच की, एक इंच की सॉरी लंबाई लूँगी एंड इस तरीके से एक राउंड शेप दूंगी, उसको भी कट कर लेंगे। तो फ्रंट एंड बैक जो है हमारे नेक कट हो चुके हैं गाइज, ये देख सकते हैं। उसके बाद हम इस पर अस्तर को ऐड करेंगे। तो अस्तर को आपको ईजिली इसके ऊपर रखना है एंड नेक पर स्टिच कर देना है। तो दोनों पार्ट पे इसी तरीके से आपको करना है। तो यहाँ बैक वाले पार्ट पे भी मैं कुछ इस तरीके से इसमें अस्तर रखूँगी। अस्तर को भी हमने बीच में से कट कर लिया था, तो इसके ऊपर रखेंगे एंड सिर्फ नेक पे ही आपको स्टिच करना है। सॉरी, नेक पे एंड नीचे की तरफ भी आपको स्टिच कर देना है, जिस तरीके से मेरी उंगली जा रही है आप देख ही सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसे स्टिच कर लिया है, ये देख सकते हैं नीचे तक। एंड जो फ्रंट पार्ट है उसका सिर्फ नेक नेक पे ही हमने स्टिच किया है। उसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक जो होगा हमारा अस्तर का नेक के ऊपर, उसे आपको कट कर लेना है एंड छोटे छोटे से कट लगा देने हैं। कट आपको इतने ही लगाना है जितना आपकी सिलाई ना कटे, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे आप। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्के हल्के आपको कट लगा देना है इसमें, जिससे ये रॉन्ग राइट साइड पे टर्न होने के बाद कोई भी दिक्कत ना करे एंड बहुत ही फिनिशिंग से आपका ये नेक बन के रेडी होएगा। तो इसे मैं राइट साइड पे टर्न कर दूँगी। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने राइट साइड पे इसे टर्न कर दिया है एंड ऊपर की तरफ आपको स्टिच कर देना है इसे पूरा अच्छे से। राइट साइड पे टर्न करने के बाद नेक पे एंड सीधी सिलाई कर देनी है इस पर। तो दोनों ही पार्ट को मैंने राइट साइड पे टर्न कर दिया है, ये देख सकते हैं बहुत फिनिशिंग से आपका ये आएगा। तो यहाँ पे मैंने नेक पे स्टिच कर लिया है एंड अच्छे से अस्तर को इसके अंदर चिपका लिया है अपने चोली के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैक पार्ट को भी मैंने अच्छे से अस्तर के ऊपर चिपका लिया है इसे। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक इंच चौड़ी पट्टी ली है एंड ऊपर से इसे स्टिच कर लिया था, अच्छे से बंद कर लिया था यहाँ पे, ये देख सकते हैं। और इसे राइट साइड पे आपको टर्न करना है कुछ इस तरीके से। राइट साइड पे टर्न करने के बाद आप इसके नीचे रखेंगे, एक साइड के नीचे आपको इसको रखना है। यहाँ पे हमारे हुक आई की पट्टी होगी, तो यहाँ पे आपको इसे स्टिच कर लेना है। बहुत इजी तरीके से आपकी जो हुक आई लगेंगे वो यहीं पर लगेंगे। तो यहाँ पे आपको अच्छे से स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइज, यहाँ पे मैंने इसे स्टिच कर लिया है। अब इसमें आपको हुक आई लगा देना है। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी हुक आई की पट्टी ऐड हो चुकी है एंड उसके बाद आपको अपना फ्रंट पार्ट लेना है, इसके ऊपर रखना है एंड शोल्डर को जॉइंट कर लेना है। सो यहाँ पे हमने शोल्डर को जॉइंट कर लिया है, ये देख सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे का बॉटम लेना है एंड उसके बाद आपको इस पर चार इंच की चौड़ी पट्टी फ्यूज़ पेपर की इस तरीके से आपको चिपका लेनी है आयरन से। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने नीचे की साइड इसे चिपका लिया है फ्यूज़ पेपर को एंड उसके बाद आपको यहाँ पे गोटा लेना है। वो जो नोक वाला गोटा होता है गाइज, वो वाला गोटा लेना है आपको एंड इस पे स्टिच कर देना है।
उसके बाद आपको कई सारी लाइंस, दो तीन लाइंस जो हैं वो अपने गोटे की, प्लेन गोटे की ऐड करनी है एंड इस पर स्टिच कर लेनी है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे स्टिच कर लिया है। जब मैं नीचे का फैब्रिक हल्का सा फोल्ड करूँगी तो ये जो ट्रायंगल है वो हमारे बाहर निकल के आ जाएंगे बहुत फिनिशिंग से एंड बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। अब आपको इसके ऊपर प्लेट्स देनी है अपनी चोली के अकॉर्डिंग ही, जितनी आपकी चौड़ी चोली होगी एंड चोली के ऊपर आपको इस तरीके से इसे रखना है एंड स्टिच कर देना है गाइस, ये देख सकते हैं। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे बैक साइड पे भी इसी तरीके से करना है। सबसे पहले आपको नीचे से एक स्टिच दे देनी है, दोनों पार्ट को मिलाते हुए अच्छे से जॉइन कर लेना है। एंड बैक पार्ट पे भी मैंने इसी तरीके से फ्यूज़ पेपर लगा के इस पर गोटा लगा दिया है। एंड इसी तरीके से मैं प्लेट्स दूंगी इसके ऊपर एंड इसको इसके ऊपर रखेंगे एंड इसे स्टिच कर लेंगे। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इसका लुक आएगा। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने बारीक बारीक सी प्लेट्स इसमें दी हैं एंड बैक साइड पे भी कुछ इस तरीके से मैंने इस पर प्लेट्स दी हैं। उसके बाद मैंने स्लीव्स पे भी इस पर गोटा लगा दिया था। सो गाइज़ video लंबी नहीं हो ज़्यादा, इसलिए मैंने आपको बहुत ही ईजी तरीके से एंड जल्दी जल्दी आपको ये वीडियोस दिखा रही हूँ, क्योंकि काफ़ी लंबी वीडियोस लोग बाग देखते हुए बोर हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपको अपनी स्लीव्स को इस तरीके से स्टिच करना है। तो राइट साइड आपकी अंदर की साइड होनी चाहिए स्लीव्स की। तो यहाँ पे हमारी स्लीव्स जो है वो लग चुकी हैं एंड उसके बाद आपको इस पर साइड की फिटिंग दे देनी है। एंड आप चाहें तो रिबन भी लगा सकते हैं कमर के ऊपर, लूज़ या फिर टाइट करने के लिए अपनी फ़्रॉक को। एंड नीचे की जो साइड है आपको हल्का सा फोल्ड कर देना है एंड जो ट्रायंगल होंगे आपके वो बाहर निकल के आ जाएंगे। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बहुत ही अच्छे से इसकी साइड की फिटिंग दे दी है एंड पीछे की साइड मैंने यहाँ पे ये बंद दिए हैं जिससे हम अपनी फ़्रॉक को टाइट एंड लूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं हुकाई करने के बाद ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा हमारा ये फ़्रॉक। तो उसके बाद हम अपना पजामे को स्टिच करेंगे। तो जो हमारा पजामा था उसकी जो कलियाँ हैं आपको स्टिच करनी है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से एक स्टिच होंगी। तो एक पल्ले में आपको इस तरीके से स्टिच करना है एंड दूसरे पल्ले में जोड़ देना है ये कुछ इस तरीके से। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपनी कली को जोड़ लिया है एंड उसके बाद हम इस तरीके से इसे ओपन करेंगे, पजामे का शेप आ जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पे नेफा डालेंगे क्योंकि हमारी जो पंजाबी पजामे का आसन है वो थोड़ा छोटा लग रहा था मुझे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे दो इंच चौड़ी पट्टी अपने नेफे के लिए इसमें और अलग से डाली है। इसके अंदर डालेंगे हम आप इस तरीके से इस पट्टी को एंड स्टिच कर देंगे। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे स्टिच कर लिया है। उसके बाद आप इसे इस तरीके से डबल फोल्ड कर दें, सारी जो स्टिच है वो अंदर की तरफ ले जाएं, सारे रॉजेस जो होंगे एंड इसके अंदर लास्टिक पास कर दें। साइड की सिलाई करके नीचे से मोरी जो है वो भी आप फोल्ड कर लें एंड ये जो आपका पजामा होगा वो कंप्लीट हो जाएगा। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो पजामा है उसमें इलास्टिक डल चुकी है एंड दोनों ही चीज़ें हमारी रेडी हो चुकी हैं बचे हुए पीस से। सो I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। Thank you for watching, bye bye, see next video, अल्लाह हाफिज़।